गदगद थे अमीट सा कहा 32,000 कुरसी लगाए थे उभी भड़ गया मंडब भी छोटा हो गया इतने अधिक लोग है आपका रहे कि लोग नहीं पहुचे अब बताए जिस पाटी का नेता कुरसी गिने है उस पाटी का क्या हश्ण होगा गीता कोरा जोइन करेगी गीता कोरा जोइन करेगी अखबार में छपा तो लोग तो उन्हीं को देखने आये थे गीता कोरा जोइन करती है या नहीं करती है तो वहाँ पर अब ग्रिये मंतरी वहाँ पर कुरसी गिन रहे है ठीक है सहकालिता मंतराले भी उनके पास है चैबासा के लोगों को आपपने ठग लिया नियो जन निती ऐसा बनाया बोले खतियान अदारित क्या मिलेगा चैबासा को इंसाफ आवाज आ रहा था नहीं मिलेगा यहां 1932 का खतियान है ही नहीं दिवाइडर रूल क्यों कर रहे हैं तो खत्यान पर बात करे ना, क्या बोले हैं खत्यान को नौवियों ने सुची में कल तो हमने उनसे कहा था, सरना धन कुट पर बात किये क्या उन्होंने कहा नोकरी पे भी सवाल उठाया, पांच लाख का वादा वे रोजगारी भत्ता करने वाले अभी भी सरकार में कैसे बने हुएं ठक के युवाओं को, नहीं हो रहा है तो करे कुर्सी खाली करो, बाबुलाल जी ने वहां भरे मंद से कहा, अमिस्सा को कि सरकार अकं लोगों से उन्होंने अपील की है कि 24 में इस सरकार को उकार के फेक दीजिए और चाइबासा से कमल खिला दीजिए, हमारे साथ जैमेम के वरिष्ट नेता सुप्रियो भट्टाचार जी है, दादा आप तुस्टी करन की राजनीत के चलते, आदीबासी दलित महिलाओं के सा पर चाड़ हो रहा है, फिर भी आप मौन है, यही आपकी राजनीती है, अमिट्शा का बयान. कि जो जो वहाँ पर चीजे हुई है, जो वह उत्तर प्रदेश में हुई है, तो गुमरा करना जो उनका अपना एक फित्रत है, उससे लोग हमको लगता है कि सीख अभी तक लिए नहीं है, देखिए एक कावत है, history reveals itself, जो 2019 में, 2 दिसंबर को जो जनसभा उन्होंने की, ठीक और उतने ही लोग के लगभग का जुटान हुआ, जो साफ ये संकेत दिरता है कि अब भ्रम में लोग नहीं आने वागता, गदगत थे हम इत्सा कहा 32 अजार कुरसी लगाए थे, उभी भढ़ गया, मंडब भी छोटा हो गया, इतने अधिक लोग है आपका रहे कि लोग नह आप बताइए ना, वो भी तो जो कुरसी में लोग बैठे हुए थे, तीन दिन से भाचपा का जो प्रपंच सेल है, कि गीता कोरा जोइन करेगी, गीता कोरा जोइन करेगी, अख़बार में छपा, तो लोग तो उन्ही को देखने आये थे, गीता कोरा जोइन करती है या नह के पास है अपने कारिकरताव से स्योग कर रहे हैं और सुबह 10-40 के जगे 12 बज़े पहुंचके में बाकी समय वो कुर्सी गिनते रहे अच्छी बात है अप कुर्सी गिना चाइबासा के लोगों को अपने ठग लिया नियोजन निति ऐसा बनाया भूले खतियान अदारित क्या मिलेगा चैबासा को इंसाफ आवाज आ रहा था नहीं मिलेगा यहां 1932 का खतियान है ही नहीं बोल रहा है डिभाइड और रूल क्यों कर रहे हैं यह हम तो बोड रहे हैं आप खतियान को तो पहचान का अधार बना देजी है चैबासा को छोड़ देंगे क्यों छोड़ेंगे 64 को ही बना देजिए लेकिन खत्यान को तो बनाई है आप तो 32 मांग रहे हैं फिर कह रहे हैं 32 जहां है कहीं 1912 भी है तो 1964 भी है खत्यान असल शब्द है तो खत्यान पर बात करे ना क्या बोलें खत्यान को नौवियों ने सुची में कल तो हमने उनसे कहा था सर्ना धन कोट पर बात किये क्या नहीं किये ना समयद शिखर जी पर क्यों ने राच प्रतुर वापस हुआ इस पर क्यों नहीं बोले तो देखिए लोगों को भ्रह्म में मत रखिए जो सच्चाई आप देश के इतने महान लोक्तंतर के आप मले चुने हुए जन प्रतित ही है देश के मानने एक ग्रह मंतरी हैं आपके मुझसे कम से कम इस बाते तरह की बाते अच्छी निगत दिए उन्होंने कहा नोक्री पे भी सवाल उठाया पांच लाग का वादा वे रोजगारी भत्ता करने वाले अभी भी सरकार में कैसे बने हुए ठक के युगाओं को नहीं हो रहा है तो करे कुर्सी खाली करो बाबुलाल जी ने वहां भरे मंद से का मिच्छा को कि सरकार अकंठ ब्रस्ट अचार में डूबी हुई है दूकरो का नोक्री का सवाल कहां गया कौन इसका उत्तर देगा इसका उत्तर क्या हेमन सुरंजी देंगे उनको भी तो उत्तर देना पड़ेगा ना सवाल पूछने से नहीं होता है आठ सालों में आपने क्या कितने रोजगार की अबस अब तीजे सामने आ गई है अब बहुत ज़्यादा दिन पर काठकी हांडी को आप आग पर नहीं चाहा करके रखेंगे चौधा और सुन्नि का रेशियो का नारा दिया संकल्प लिया विजय नाम भी था विजय रह लिए संकल्प विजय रह लिए नारा तो पैसेट भी था क्या हुआ तो नारा कुछ भी देता रही है जब जनता नारा खुलती है ना तो सब बुझा जाता है कि आदमिक का अपना क्यासिति है उस तो नेता ये कह रहे है कि फिछले चुनाओं में गलती ये हो गए कि छोटे भाई आसू से तालमेल नहीं बैठा अज सुबह सुबह ह सुदेश महतोजी ने मुलाकात किया मिच्छा से उससे तो कुछ डर बना होगा अप लोगों का है को डर इंडिये इंटेक्ट होगा अब इंडिये रहा कहा है ये डिजास्टर एलाइन्स अब खता है सुक्रिया हर सवाल का जबाब है हर जबाब का सवाल है कह रहे हैं अगर यहां महिला सुरक्षित नहीं है तो दिल्लिम का क्या हाल है ये भी बताना चाहिए नेताओं की यही फित्रत होती है जब आप उनसे सिक्का मांगेंगे तो पहले वो कह के बताएंगे कि कौन सिक्का बोला था लाने के लिए और वो सिक्का भी जब आ जाएगा तो वो पीतल का होगा चांदी का होगा ऐसे ऐसे कई सवाल होंगे सवाल में आप उलजियेगा नहीं नेताओं से जरूर पुछिएगा कि आपके अधिकार और आपके कर्तब से संबंदित कितनी बाते उनहों ने कही और आपकी एक्षाओं की कितनी पूर्ती उन्होंने की तभी अपने अनुसार से उनका आकलन कीजेगा और फिर वोट कीजेग सुक्रिया सुक्षा के साथ संसकार देते हैं